हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आप सबका। इस वीडियो में हम राजस्थान के जो अभयारण्य हैं और जैव विविधता से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। कुछ तो क्या कुल जो अपने प्रश्न हैं वो हैं टोटल यहाँ पर साठ प्रश्न हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है जो इस पेपर में शामिल किए गए हैं। निश्चित रूप से आपको अगर पेपर दिया है तो रिव्यू करना चाहिए, अगर नहीं दिया है और तो पेपर पहले देना चाहिए, उसके बाद आप आंसर की देखेंगे तो निश्चित रूप से आप फायदे में रहेंगे। शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है अपना मुकुंदरा हिल्स टाइगर प्रोजेक्ट के विस्तार वाले जिलों का सही युग्म है, यानी कि ये करंट जीके से प्रश्न पूछा गया है। रिसेंटली ये जो मुकुंदरा हिल्स है ये काफी ज्यादा चर्चा में रहा था, इस कारण से ये प्रश्न पूछा गया है। आपको याद भी रखना है, अगर नोट्स में नहीं है तो ऐड करना आपको। कोटा, कोटा के अलावा झालावाड़ है, बूंदी है और थोड़ा बहुत भाग है वो चित्तौड़ का भी है इसमें, यानी कि इसका जो पहले का आंसर है वो फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुकुंदरा हिल्स को राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब दिया गया, उद्यान कब बना, कब पूछा गया है तो ये हम जानते हैं 2012 में, लेकिन 2012 में वैसे 2012 का एक ही ऑप्शन है, 9 जनवरी 2012 के दिन, यानी इसमें सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा अपना। इस दिन नोटिफिकेशन आ गया था नौ हजार, मतलब कि 9 जनवरी 2012 के दिन। नेक्स्ट है, हाँ जूम कर लेते हैं इसको थोड़ा, हम्म, अब थोड़ा प्रॉपर वे में देख पाएंगे आप। राजस्थान सरकार द्वारा पारित वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम 1972 कब से राजस्थान में लागू हुआ था? मतलब एक प्रश्न तो आपका इस प्रश्न से क्लियर हो रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि वन्य जीव सुरक्षा अधिनियम है वो कब पारित किया गया, ऐसा मतलब ये किस वर्ष का है, तो ये आपको पता रहेगा कि ये 1972 का है। अब यहाँ हमसे पूछा गया है कि ये राजस्थान में कब लागू हुआ, तो 1 सितंबर 1973 से ये राजस्थान में लागू है, तो ऑप्शन में देखना है 1 सितंबर 1973 है अपना जो थर्ड ऑप्शन है, सी वाला ऑप्शन है, वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है गोडावण की शरणस्थली के रूप में, तो हम जानते ही हैं राष्ट्रीय मरु उद्यान है वो इसके लिए बहुत फेमस है, और इसका जो तीसरा ऑप्शन है उसमें ये है, तो फिर ये सही उत्तर हो जाएगा। कहाँ है तो जैसलमेर में है। बाकी केवला देव के बारे में हम जानते हैं, ये पक्षियों के लिए फेमस हैं। ताल छापर हैं वो काले कृष्ण मृग के लिए फेमस हैं। मुकुंदरा हिल्स अभी अभी नया उद्यान बना है, राष्ट्रीय उद्यान बना तो फेमस है। गागरोनी तोते वगैरह इनके लिए फेमस है। नेक्स्ट पांचवा क्वेश्चन है, राज्य के किस अभयारण्य में सागवान के वन पाए जाते हैं? जब भी हमने ये तैयारी कर रहे थे, हम जब ये टॉपिक पढ़ा था उस समय भी बहुत अच्छे से इसको पढ़ा था हमने। एकमात्र ऐसा अभयारण्य जहां पर सागवान वन पाए जाते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, सीता माता अभयारण्य प्रतापगढ़। नेक्स्ट है सुमेलित करने वाला प्रश्न। तो सुमेलित करने वाले प्रश्नों में आराम से ये प्रश्न हल किए जा सकते हैं। अगर आपने थोड़ा सा भी अगर मन से पढ़ाई की है तो आप हल कर सकते हैं। जैसे रणथंबोर हम जानते हैं कि सवाई माधोपुर में है तो आपको एक की सीध में देखना है चार तो एक की सीध में चार दो ऑप्शन में है। इसका मतलब जो ऑप्शन नंबर दो है और तीन है वो तो कभी इसका उत्तर हो ही नहीं सकता। फिर बाकी भी आप जानते हैं, जैसे सरिस्का है वो कहाँ है जानते हैं तो बी में आपको एक देखना है तो बी में तो एक दोनों में आई गया है। चलो सी देखते हैं, केवला देव केवला देव भरतपुर का है तो यानी कि सी में दो आपके यहाँ ऑप्शन में होना चाहिए तो सी में यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर है। इसका मतलब हो गया आपका जो लास्ट ऑप्शन है वो सही है, और शेरगढ़ बचा है वो कहाँ है, बारह। शेरगढ़ के नाम से दो जगह हैं अलग अलग दुर्ग हैं, वो दोनों ध्यान रखने हैं। शेरगढ़ बारह के अलावा भी है धौलपुर में, तो उसको आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, एक घास का नाम दे रखा है यहाँ पर। घास का नाम है मोचिया साइप्रस रोंटडस नामक नरम घास। वैसे मैंने कहीं कुछ किताबों में जो ये भी पढ़ा था, मतलब यूट्यूब वगैरह पर भी जो भी इसके जानकार हैं सर, उनसे किसी वीडियो में भी सुना था। ये थोड़ी नशीली टाइप की घास होती है और कहाँ पाई जाती हैं तो हमने पढ़ा था बहुत अच्छे से ताल छापर में। ताल छापर कहाँ है? चूरू में, और कृष्ण मृग पाए जाते हैं वहां पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना आठवां, राजस्थान के किस अभ्यारण्य में चौसिंगा की संख्या सर्वाधिक पाई जाती है? तो चौसिंगा का मतलब एक तरीके से हो गया वो जो प्रकार होता है हिरण का, वही है। और चौसिंगा, घटेल, कुछ घंटेल इस तरह के नाम भी आते हैं, या उसको भडेल ऐसा कुछ शब्द भी इसके लिए यूज होता है। तो ये सीता माता अभ्यारण्य में बहुत ज्यादा है। उड़न गिलहरी भी पाई जाती है, उसको भी याद रखना। उड़न गिलहरी वैसे सबसे ज्यादा फेमस है यहाँ की, वो पक्का याद रखना है आपको। और इसके अलावा ये शब्द तो जैसे है ही है, निश्चित रूप से इसको जो चौसिंगा है इसको भी आपको याद रखना है सीता माता अभ्यारण्य के साथ में। चौसिंगा में वैसे समझ रहे हैं, ये हिंदी भी वैसे पढ़ रहे हैं हम तो थोड़ा ध्यान देना है। द्विगु समास का उदाहरण है और अलग अर्थ निकलेगा तो फिर बहुव्रीहि हो जाएगा, दोनों चीजें हैं। चौसिंगा का मतलब जिसके चार सींग होते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से असंगत है। एक कोई है जो मिला हुआ नहीं है, सही नहीं है। जैसे माउंट आबू सिरोही में है, क्लियर है, ये तो पहला सही मिला है। फुलवारी की नाल हम जानते हैं उदयपुर में है, बिल्कुल सही है। वन विहार धौलपुर में है, सही है। केसर बाग भी धौलपुर में है, न कि करौली में। इसका मतलब जो चौथा ऑप्शन है आपका वो सही हो जाएगा, वो असुमेलित है। नेक्स्ट है, देश का सबसे बड़ा घड़ियालों का अभ्यारण्य कौन सा है? तो ये तो हम जानते ही हैं, पहले नंबर पे नाम लिखा हुआ है, राष्ट्रीय चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य। महत्वपूर्ण है। वैसे ऐसे कहा जाता है कि तीन राज्यों में फैला हुआ है तो फिर देश का सबसे बड़ा होना ही है, स्वाभाविक सी बात है। ग्यारहवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ग्यारहवां प्रश्न क्या पूछ रहा है हमसे, इसमें भी मिलान ही करना है। जंतुआलय और जंतुआलों जंतुआलयों से संबंधित उनका जो स्थापना वर्ष है वो पूछा गया है। तो यहाँ पर भी एक प्रश्न वैसे आराम से कोई भी स्टूडेंट हल कर सकता है अगर थोड़ा बहुत भी वो नॉलेज रखता है तो। तो देखते हैं इस प्रश्न में क्या है कहानी। वैसे सबसे पहले जो स्थापना हुई थी वो हुई थी जयपुर की, ये सब हम अच्छे से जानते हैं। तो जयपुर की हुई थी तो यहाँ सबसे पहला वर्ष कौन सा आ रहा है ये चेक करना है। तो बाकी 1900 है, एक अठारह सौ छिहत्तर है, यानी कि पहले का हो गया पहला। तो पहले का पहला कितने ऑप्शन में आ रहा है, तीन में आ रहा है, तो फिर तो रुको थोड़ा और चेक करते हैं। और जोधपुर का हम जानते हैं कि जोधपुर है तो 1936 जोधपुर, जोधपुर के साथ इसको मिला के देखते हैं। फिर भी कोटा है वो लेटेस्ट है, ये भी जानते हैं। मुझे भी विजिट करने का मौका मिला है इनमें से कोटा जो चिड़ियाघर है वो तो फिर थोड़ा ध्यान में है, तो ये उन्नीस सौ चौपन एक ही बच गया है बीकानेर, तो बीकानेर का मिलना चाहिए उन्नीस, उन्नीस सौ बाईस। अब इस हिसाब से अपना ऑप्शन कौन सा सही होगा ये भी चेक करते हैं। जैसे पहले में एक मिलना चाहिए, दूसरे में मिलना चाहिए अपना चार, यहाँ तक तो ये सही आ रहा है। सी में मिलना चाहिए तीन ही मिलना चाहिए, और डी में फिर जो बच गया है मतलब दो है, तो ये पहला ऑप्शन ही इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं बारहवां क्वेश्चन। बारहवें क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि किस जिले में सर्वाधिक वन्य जीव अभ्यारण्य है। तो ये तो कोई भी स्टूडेंट अप्लाइड क्वेश्चन इस तरह के प्रश्नों को कहा जाता है, क्योंकि आपने कभी भी किताब में इस तरह से नहीं पढ़ा होगा कि उदयपुर में सबसे ज्यादा है या कोटा में सबसे कम है या ज्यादा है, इस तरह का नहीं पढ़ा होगा। लेकिन अगर आपको अभ्यारण्यों के बारे में जानकारी है, जैसे आप जानते हैं कि जयसमंद अभ्यारण्य कहाँ है, फुलवारी की नाल कहाँ है, सज्जनगढ़ कहाँ है, तो आप इन बाकी जिलों के अभ्यारण्यों के नाम भी इस तरह से याद करके और देख सकते हैं कि किसमें ज्यादा है। फिलहाल इसका जो आंसर है वो उदयपुर है, क्योंकि उदयपुर में तीन अभ्यारण्य हैं और बाकी कुछ जिले हैं जहाँ दो दो अभ्यारण्य तो हैं, वैसे टोटल 27 में से और जिले भी हैं जहाँ पर दो हैं, लेकिन यहाँ इस प्रश्न में जो प्रश्न मतलब आंसर चाहिए एग्जामिनर को, वो अपना पहला ऑप्शन हो जाएगा उदयपुर। नाम भी आप जानते हैं, एक है अपना जयसमंद के नाम से है, और जयसमंद के अलावा फुलवारी की नाल के नाम से है। फुलवारी की नाल जानते हैं बहुत फेमस जगह है। इसके अलावा जो अपना वो क्या नाम वसुंधरा पहाड़ी पर स्थित है सज्जनगढ़ दुर्ग, वो सज्जनगढ़ दुर्ग है, उसका आसपास का क्षेत्र है, उसको भी क्या बना दिया है, अभ्यारण्य बना दिया है। तो तीन अभ्यारण्य हो गए, इस कारण उदयपुर इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, केवलादेव अभ्यारण्य को राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा कब मिला था? बहुत ही सरल प्रश्न है। केवलादेव अभ्यारण्य थोड़ा फेमस है, इस कारण से इसको याद रख लेना। 1981 अपने नोट्स में बिल्कुल साफ साफ लिखा हुआ, केवलादेव अभ्यारण्य, फिर वहां पर जो स्थापना वर्ष है वो भी लिखा हुआ है। राज्य में नवीनतम वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है, सबसे नया कौन सा बना है, तो ये हमने पढ़ा था। बहुत ही केवल केवल और केवल तीन पॉइंट कुछ ऐसा है, तीन वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है और इसको महत्वपूर्ण कहा जा सकता है। 2012 में बना था ये। 2012 में सरकार ने जो थोड़ा सा मतलब वो जो सरिस्का है उसी में ए जोड़ के और नया बना दिया था, तो चौथा ऑप्शन इसका सही उत्तर।
फिर पंद्रवा है अशोक विहार, तो ये आपने पढ़ रखा है, बहुत ही फ़ेमस स्थान है, मतलब स्थान तो क्या मृगवन है जयपुर का, तो इसमें जयपुर जिस ऑप्शन में है, जयपुर ऑप्शन नंबर दो है, तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही उत्तर। त्रिनेत्र गणेश जी मंदिर बहुत ही फ़ेमस जगह है, रणत भंवर के नाम से भी जानते हैं जिनको हम। वैसे त्रिनेत्र शब्द है वो भगवान महादेव जी के लिए, शंकर जी के लिए आता है, लेकिन ये थोड़ा सा यूनिक सा है तो याद रखना है, याद होगा वैसे सबके सही हुआ होगा जरूरी, और नहीं है अगर आपको तो अब याद रखना है। नेक्स्ट है राजस्थान के किस अभ्यारण्य को 2009 में इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया था? तो महत्वपूर्ण प्रश्न कहा जा सकता है। इको सेंसिटिव का मतलब हो गया पर्यावरणीय तरीके से ये जो जगह है वो संवेदनशील है। तो जो माउंट आबू का क्षेत्र है, लगभग बत्तीस वर्ग किलोमीटर जो क्षेत्र है वो इको सेंसिटिव जोन के अंतर्गत आता है अपना, थर्टी टू है यहाँ पर, और आपको याद रखना है तीसरा ऑप्शन इसमें सही उत्तर हो जाएगा। अकलवुड फॉसिल पार्क तो बहुत अच्छे से पता है सबको, करोड़ों वर्ष पुराने जो पेड़ हैं उनके अवशेष मिलते हैं, उसी को पार्क के रूप में बना दिया गया है। आकल एक जगह का नाम है और वुड फॉसिल ये शब्द है जो वो लकड़ी के जो अवशेष हैं उनको दर्शाता है। जैसलमेर इसका सही उत्तर, तीसरा ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है राजस्थान के किस जंतुआलय ने मगरमच्छ के प्रजनन में विशेष उपलब्धि हासिल की है? अब यहाँ जो प्रश्न पूछा गया है 19 नंबर वाला, इसको थोड़ा सा अगर आप चाहें तो मोस्ट लगा सकते हैं। क्यों है उसका कारण बताता हूं मैं। हमने मगरमच्छ से संबंधित जो अभ्यारण्य वगैरह पढ़े हैं तो ज्यादातर क्योंकि इसका जो कनेक्शन है वो चंबल से है, चंबल से है तो हमारे दिमाग में कोटा क्लिक कर सकता है और एग्जाम में अपना ये प्रश्न है जो गलत हो सकता है। बहुत अच्छे से सबको ध्यान रखना है। जयपुर जंतुआलय इसके लिए फेमस है, यहाँ पर जंतुआलय शब्द है और जयपुर जंतुआलय ने इसमें उपलब्धि हासिल की है, मतलब इसका जो आंसर आना चाहिए वो आना चाहिए चौथा। लेकिन जैसे ही मगरमच्छ का नाम आ रहा है, अगर हम गंभीर नहीं है, मतलब बहुत ज्यादा ध्यान नहीं देते हैं प्रश्न की तरफ, तो नॉर्मल वे में हमारा ध्यान है जो कोटा की तरफ जा सकता है। लेकिन यहाँ जो सही उत्तर है वो है जयपुर, ये आपको अच्छे से याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, राज्य का पहला मत्स्य अभ्यारण्य किस जिले में स्थापित किया गया है? मत्स्य अभ्यारण्य जानते हैं उदयपुर में एक जो तालाब है उसको अलग से मतलब बड़ी तालाब या कुछ ऐसे नाम भी आते हैं, कुछ जगह जाना सागर या ज्ञान सागर, वो जो महाराणा राज सिंह की मम्मी का नाम था वो नाम से भी जानते हैं, तो उसी को वहां पर मत्स्य अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया है। तो यहाँ पर उदयपुर का नाम ऑप्शन नंबर तीन में है, तो तीसरा सही हो जाएगा। नेक्स्ट इक्कीसवां क्वेश्चन है, इंडिया इको डेवलपमेंट कार्यक्रम कौन से राष्ट्रीय उद्यान अथवा वन्य जीव अभ्यारण्य में क्रियान्वित किया गया था? एकदम सरल प्रश्न कह सकते हैं, क्योंकि इंडिया लेवल पर जो सबसे ज्यादा फेमस जगह है अपनी, जहाँ टूरिस्ट बहुत ज्यादा आते हैं या जो नेशनल लेवल के लीडर वगैरह हैं, उनकी यात्रा है, इंटरनेशनल लेवल के लीडर की यात्रा के कारण और ज़्यादा सुर्खियों में रहता है ये। तो फिर यहाँ जो ऑप्शन नंबर दो है वो सही है, राष्ट्र रणथंभौर का जो राष्ट्रीय उद्यान है वो। वैसे ये शब्द भी थोड़ा आपको समझना चाहिए, इंडिया इको डेवलपमेंट कार्यक्रम अपनी जो भारत सरकार है उसके द्वारा 1996-97 में 1996-97 में एक कार्यक्रम चला था और बहुत सारी ऐसी मतलब योजनाएँ होती हैं जिससे किसी और जगह को थोड़ा आर्थिक रूप से मदद मिलती है, डेवलपमेंट में मदद मिलती है। तो ऐसे सात कुल जगह हैं जहाँ पर ये योजना शुरू की गई थी, उनमें से एक अपने राजस्थान का था रणथंभौर। नेक्स्ट बाईसवें क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। बाईसवां क्वेश्चन पूछ रहा है कि राजस्थान में कितने वन्य जीव अभ्यारण्य हैं? तो ये तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से याद कर रखा होगा, रट रखा होगा इसको तो। तो जो चौथा ऑप्शन है वो सही है। वैसे जानते हैं राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में पूछेंगे तब आपको अच्छे से पता है कि तीन है। बाघ परियोजनाएँ अगर आ जाए तो फिर आपको ध्यान रखना है, वहाँ चार करना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईसवां, सुंदा माता कंजर्वेशन रिजर्व। तो सुंदा माता भालुओं के लिए फ़ेमस है और जालोर में है। रोप वे जो पहला बना था, इस कारण भी बहुत सी जगह आपने इसका प्रश्न देखा होगा। पर्वत भी है इसी नाम से, सुंदा के नाम से, सुंदा पर्वत भी कहते हैं, कुछ जगह सुंदा भी कहते हैं। नेक्स्ट है कुंभलगढ़ अभ्यारण्य में कौन सी नदी बहती है? तो बढ़िया प्रश्न कह सकते हैं इसको भी, क्योंकि इस तरह के जो प्रश्न होते हैं वो अप्लाइड क्वेश्चन के अंतर्गत आते हैं, यानी कि जो समझदारी है वो कितनी है। क्योंकि कभी आपने जब कुंभलगढ़ पढ़ोगे तो कभी भी ये नहीं पढ़ोगे कि मतलब वो एक अभ्यारण्य है, फिर जब अभ्यारण्य पढ़ोगे तो वहाँ हो सकता है कि इस तरह आ जाए कि नदी है या पानी की सप्लाई करती है। बाकी जनरली जब बनास नदी पढ़ोगे तो ऐसे नहीं आएगा कि कुंभलगढ़ अभ्यारण्य है वहाँ से होकर गुजरती हैं, तो कोई विद्यार्थी है जो कितना बढ़िया तरीके से या फिर ऑप्शन के आधार पर उसको सही करता है। जैसे जोजरी का कोई कनेक्शन है ही नहीं, लूणी का है ही नहीं, थोड़ा बहुत इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। हालाँकि इसका जो सही उत्तर है वो है बनास नदी, यानी तीसरा ऑप्शन सही उत्तर है। नेक्स्ट मूव करते हैं, पच्चीसवां क्वेश्चन है, टोडगढ़ रावली अभ्यारण्य किस ज़िले में स्थित है? तो टोडगढ़ रावली है जो एक ज़िले में नहीं है, एक में नहीं है, दो में भी नहीं है, दो में नहीं है तो कितने में है? तीन जिलों में है। वैसे यहाँ भीलवाड़ा आ गया है, भीलवाड़ा नहीं आना चाहिए था। अजमेर है, राजसमंद है और पाली। तो चौथा ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, अजमेर, राजसमंद और पाली। मतलब ये ज़िले ऐसे हैं जहाँ पर इनका आपस में ऐसे मान सकते हैं कि ये जो तीन ज़िले हैं वो इस तरह से कनेक्ट हो रहे हैं कि वो जगह है वहाँ पर ये स्थित होने के कारण तीनों जिलों में इसका विस्तार माना जा सकता है। किस अभ्यारण्य में जाखम, करमोई, सीता माता, वैसे नाम से ही पता चल रहा है यहाँ तो हम सही कर लेंगे इसको, तो तीसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सत्ताईसवां क्वेश्चन है, सीता माता अभ्यारण्य में कौन सी नदी? तो अभी जस्ट आपने देखा है, यहाँ से ही कोई एक उत्तर आएगा। देखो करमोई नाम आ गया है और कौन सी नदी निकलती है तो करमोई नदी निकलती है। अगर याद नहीं था तो अब याद रखना है करमोई नदी।
नेक्स्ट अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, अजगर की शरण स्थली। तो अजगर रामगढ़ विस्तारी बहुत फ़ेमस है, इन मतलब अजगर और थोड़ी अजीब ही चीज़ें हैं, अलग से पेड़ पौधे वगैरह और थोड़ा वैसे विस्तारी शब्द से भी थोड़ा देखा जा सकता है। तो आपको याद रखना है, ए ऑप्शन या पहला ऑप्शन इसका सही उत्तर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, उसमें सुमेलित करना है। बढ़िया क्वेश्चन लगते हैं मुझे ये इस तरह के प्रश्न, तो आराम से इसको आप हल कर सकते हैं। जैसे जो भी आपका सबसे जो जान पहचान का नाम है उसको सबसे पहले आपको देखना है इनमें से। तो देशनोक आपने पढ़ा है, माता जी के हिसाब से भी पढ़ा है, करणी माता के हिसाब से, तो वो कहाँ पढ़ा है आपने? बीकानेर में। तो आप सबसे पहले चेक कीजिए कि दो में तीन कहाँ है। तो दो में तीन, वैसे ये मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा सा बोल्ड अक्षर नजर आ रहे हैं, वही इसका सही उत्तर भी हो सकता है। कभी कभी इस तरह की स्थिति बन जाती है जब भी वो क्या कहते हैं टाइपिंग वगैरह करते हैं उस समय। तो भी देख लेते हैं और भी कौन सा कहाँ है ये देख लेते हैं। तो और जैसे सबसे पहले नंबर पे है धोरी मन्ना। धोरी मन्ना हम जानते हैं कि बाड़मेर में है, यानी कि जो पहला है उसमें दो आना चाहिए, तो पहले में दो आ रहा है क्या इसी में? तो बिल्कुल, और एक इसके अलावा और किसी में कोई और दो है नहीं, तो फिर ये सही उत्तर हो गया अपना दूसरा ऑप्शन। बाकी को भी देख लेते हैं, जैसे तीन में एक आना चाहिए, फिट कासनी में आना चाहिए जोधपुर, और इसके अलावा और बचा है ये अपना क्या कहते हैं तिलोरा अजमेर। नेक्स्ट बढ़ते हैं तीसवां क्वेश्चन देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा अभयारण्य। तो ये तो अभी जस्ट हम पढ़ के आए थे, जो केवल दो मतलब बहुत कम क्षेत्रफल है जिसका सरिस्का है। भैंसोलाव और डूंगोलाव तालाब, वैसे ये तालाबों के नाम पढ़ते हैं हम, सलीम अली के नाम से भी एक तालाब है यहाँ पर, गंगा सिंह के नाम से भी है, तो ये सारे के सारे तालाब हैं वो कहाँ पर हैं? ताल छापर अभ्यारण्य में है, यानी कि जो चौथा ऑप्शन है वो अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तीसवां क्वेश्चन पूछ रहा है कि राज्य के कितने जिले ऐसे हैं जहां कोई भी वन्य जीव अभयारण्य, राष्ट्रीय उद्यान अथवा आखेट निषिद्ध क्षेत्र अथवा मृगवन अथवा जंतुआलय नहीं है। तो अभी ये जिलों की संख्या बढ़ जाएगी बहुत ज्यादा, क्योंकि जिले नए बनने वाले हैं, तो उसके बाद इस प्रश्न का उत्तर चेंज हो जाएगा। फिलहाल में जो उत्तर है वो इसका है छह। और ये जो लाइनें लिखी हुई हैं इसका मतलब क्या समझना है आपको, देखिए जैसे आपने नाम सुना होगा श्रीगंगानगर का, तो श्रीगंगानगर का नाम तो सुना आपने, और ये जिला है, बिल्कुल सही बात है, नॉर्थ साइड में सबसे जो लास्ट है, तिरछी किरणें पड़ती हैं, वो सब बातें पढ़ी आपने, अन्न का कटोरा है, और भी बहुत बहुत सारी बातें, पंजाबी सबसे, वो सिख धर्म के लोग सबसे ज्यादा रहते हैं। अब आपने कभी भी ये नहीं सुना होगा कि ये फला अभयारण्य है वो श्रीगंगानगर में है, या आपने ये नहीं सुना होगा कि ये राष्ट्रीय उद्यान वहाँ है, या आखेट निषिद्ध नहीं सुना होगा, मृगवन नहीं सुना होगा, या जंतुआलय नहीं सुना होगा। यही प्रश्न ये पूछना चाह रहा है कि ऐसा कौन सा जिला, मतलब ऐसे कितने जिले हैं जहां पर कुछ भी नहीं है इस तरह का, इस तरह कुछ भी नहीं है मतलब बहुत कुछ है लेकिन इनमें से कोई चीज नहीं है, कोई मतलब क्या कह सकते हैं उसको कि उद्यान वगैरह नहीं है। तो इत, ये जिलों की संख्या है वो छह है, याद रखनी है। अब बदल जाएगा जब ये करंट जीके में इसको ध्यान रखेंगे तो वापस से चेंज कर लेना जब भी बदले तब। नेक्स्ट क्वेश्चन है बासंद्रा पहाड़ी। तो बासंद्रा पहाड़ी के बारे में हम जानते हैं कि इसके ऊपर सज्जनगढ़ दुर्ग बना हुआ है, तो फिर अभ्यारण्य पूछा है तो वही सज्जनगढ़ वाला हो जाएगा, पहला ऑप्शन इसका सही उत्तर। और नेक्स्ट चौंतीसवां क्वेश्चन पूछा है हमसे, राजस्थान सरकार ने राजस्थान वेटलैंड अथॉरिटी 2018 में ये बनी थी, अथॉरिटी बनी थी, जिसमें एक हेड होता है और इसके जो मेंबर होते हैं 20 मेंबर होते हैं वो, तो 2018 का ऑप्शन ही वैसे एक ही है, 10 अप्रैल 2018, तो दूसरा ऑप्शन इसमें सही उत्तर हो जाएगा। पैंतीसवें क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। पैंतीसवां क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे, नाहरगढ़ बायोलॉजिकल पार्क के बारे में, बहुत फेमस है, 2016 में इसको घोषित किया गया था, तो जयपुर सही है इसका उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य धौलपुर में स्थित है? तो अभी हम पढ़ के आए हैं जस्ट केसर बाग, जिसके सामने करौली लिख दिया था और वो असुमेलित देखना था हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान सरकार ने किस वर्ष में राजस्थान जैव विविधता नियम यानी कि जो रूल्स हैं वो कब से लागू हैं अपने राजस्थान में? तो 2010 में बने थे, बहुत सारे नियम बने थे, तो इसमें दूसरा ऑप्शन सही। वापस से सुमेलित का प्रश्न है, देखते हैं, बहुत सरल प्रश्न है ये, और सरल प्रश्न है तो देख ही लेते हैं। प्रश्न में हमसे यहाँ सबसे पहले हमें देखना है ताल छापर अभ्यारण्य। तो ताल छापर का वन्य जीव हम जानते हैं बहुत अच्छे से, कृष्ण मृग। अभी दो मृग दो चार बार हमने ये प्रश्न देख लिया था। और चंबल घड़ियाल अभ्यारण्य है तो घड़ियाल के साथ मिल जाएगा। फिर सरिस्का बहुत ही फेमस है, सब जानते हैं कि सरिस्का है, वहाँ पर बाघ प्रोजेक्ट भी है, केवला देव है वो, ये इनके लिए जाना जाता है। तो फिर इनको मिलान करके देख लेते हैं। जैसे अपने पास जो ऑप्शन है उनमें कौन सा ऑप्शन है वो इस हिसाब से व्यवस्थित हो रहा है। जैसे ताल छापर के साथ आना चाहिए तीन, मतलब ए में तीन कहाँ आ रहा है ये देखना है, तो एक ही ऑप्शन है केवल, और फिर आगे देखने की आवश्यकता भी नहीं है। अगर आपको कोई एक भी पक्का याद है, फुल कॉन्फिडेंस है, तो फिर वहां पर वो प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। जैसे बी में चार होना चाहिए तो बी में ये चार हो रहा है बिल्कुल, सी में एक होना चाहिए तो सी में एक हो रहा है बिल्कुल ठीक है, और डी में दो आना चाहिए तो डी में दो आ रहा है बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन उनचालीसवां क्वेश्चन देखते हैं। उनचालीसवें क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि भैंस रोडगढ़ अभ्यारण्य किस जिले में है? तो ये तो बहुत अच्छे से आपने पढ़ रखा है, पहला ही ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा चित्तौड़गढ़, राजस्थान का वेल्लोर जिसको कहते हैं। सरिस्का बाघ परियोजना के विस्तार वाले जिलों का सही क्रम। सरिस्का परियोजना है वो अलवर तो जानते ही हैं सब, तो अलवर के अलावा थोड़ा सा जो रामगढ़ का भाग, रामगढ़ जो है उस क्या कहते हैं उसको, हाँ रामगढ़ के नाम से ही है, तो उसका भाग थोड़ा बहुत मिला है। हाँ रामगढ़ नहीं कहते हैं, रामगढ़ के साथ कुछ शब्द और आता है, जमुआ रामगढ़, जमुआ रामगढ़ कहते हैं। तो जमुआ रामगढ़ कहाँ है? जयपुर में है, तो अलवर के अलावा जयपुर और आना चाहिए। इसका मतलब हो गया दूसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट फोर्टी वन नंबर पे जो प्रश्न है, वहाँ पूछा गया है कि कौन सा राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। तो ये हम जानते हैं कि मुकुंदरा हिल्स हैं, वो तो बन गया है, इसका मतलब मुकुंदरा हिल्स तो हैं बिल्कुल, और मुकुंदरा हिल्स हैं, मुकुंदरा हिल्स के अलावा और रणथंभौर और केवला देव भी हैं, यानी ये हैं ये हैं और ये भी हैं। तो सरिस्का है वो अभ्यारण्य है ना कि राष्ट्रीय उद्यान, ये पूछा गया है। बयालीसवां क्वेश्चन देख रहे हैं, पक्षी प्रजातियों की सर्वाधिक विविधता कहाँ पाई जाती है? तो पक्षियों के लिए तो एकदम से यूनिक सा है केवलादेव, तो यहाँ पर यही प्रश्न पूछा गया है और पहला ही ऑप्शन इसका सही उत्तर है। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, वही बढ़िया प्रश्न कह सकते हैं जिसको हम देख लेते हैं कहाँ पर। और फ़ेमस हैं वैसे जोहड़ बीड़ जोहड़ बीड़ हम जानते हैं बीकानेर का ही है, गुडा बिश्नोई, गोगेलाव चुरू का, ये एक दो तीन चार ही है। बीड़ जानते हैं, चारा गाँव को कहा जाता है, झुंझुनू में है। तो एक दो तीन चार के क्रम में अगर गिनती मिल जाए तो वो सही है। तीसरा ऑप्शन एक दो तीन चार के क्रम में है, यानी ये सही हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामसर अभी समय के अनुसार केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान के अलावा राजस्थान का कौन सा अन्य क्षेत्र राम सर के रूप में जाना जाता है? तो ये तो सांबर झील के बारे में बात की जा रही है। रामसर साइट के बारे में हम वेटलैंड जो वेटलैंड के रूप में जिनको जानते हैं, तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वो हो जाएगा सांबर झील। नेक्स्ट है, कौन सा सुमेलित नहीं है? एक ऐसा है जो सुमेलित नहीं है, तो चेक करते हैं कौन सा है वो सुमेलित नहीं है। तो शेरगढ़ बारह में है, इस नाम से बंद बारेटा है, भैंस रोडगढ़ तो चित्तौड़गढ़ में है, अभी पढ़ा था हमने, राजसमंद लिख दिया है, यानी ये ऑप्शन है वो असुमेलित है। नाहरगढ़ जयपुर में है बायोलॉजिकल पार्क। नेक्स्ट है, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य का विस्तार किन जिलों में है? तो कुंभलगढ़ तो राजसमंद, पाली और उदयपुर किन किस ऑप्शन में है, देखते हैं। राजसमंद है, पाली है और राजसमंद, पाली और उदयपुर, यानी कि दूसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भैंसरोडगढ़ वन्य जीव अभयारण्य में कौन सा बाँध स्थित है? भैंसरोडगढ़ वन्य जीव राणा प्रताप सागर जानते हैं कि ये मतलब चंबल नदी पर है, वहीं पर जहाँ से चौरासीगढ़ से जहाँ एंटर करती है चंबल नदी राजस्थान में, और वहीं पर राजस्थान का सबसे बड़ा बाँध भी है। नेक्स्ट है, राज्य भारत सरकार द्वारा किस संभावित स्थान को चीता पुनर्वास विकास योजना के अंतर्गत शामिल किया गया है? चीतों के डेवलपमेंट के लिए, वैसे चीता के लिए भी एमपी का कूनो है वो बहुत फेमस चल रहा है उसका नाम, लेकिन यहाँ जो प्रश्न पूछा गया है चीता पुनर्वास के लिए वो पूछा गया है शाहगढ़ जैसलमेर के लिए, तो यहाँ पर दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। और यहाँ जो पहला ऑप्शन दे रखा है जवाई बाँध पाली, यहाँ पर भी बहुत सारे रहते हैं, इस कारण से शायद ये प्रश्न मतलब ऑप्शन में दिया गया था, आपको याद रखना है शाहगढ़ जैसलमेर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा आखेट निषिद्ध क्षेत्र। कनक सागर के बारे में जानते हैं 72 वर्ग किलोमीटर का ही है केवल, और बूंदी में है बांसी दुगारी ऐसा कुछ और नाम भी आता है इसका तो यहाँ पर सी ऑप्शन या तीसरा ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। राजस्थान का एकमात्र नदी अभ्यारण्य जिंदाबाद है, दूसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, चंबल नदी। राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटी बाघ परियोजना, जो भी यहाँ अपने पास जो उपलब्ध ऑप्शन है उनमें जो सही उत्तर है वो है मुकुंदरा हिल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, फुलवारी की नाल। फुलवारी की नाल जानते हैं, अभी जस्ट हमने बात की थी, तीन अभयारण्य हैं उदयपुर में। राजस्थान का वह अभयारण्य जो प्रसिद्ध पक्षी विज्ञानी सलीम अली की कार्यस्थली रहा, बहुत ही फ़ेमस सलीम अली जो कि बर्डमैन ऑफ़ इंडिया के नाम से भी जाने जाते हैं। केवलादेव घना पक्षी अभयारण्य में इन्होंने काफी काम किया था, तो यहाँ जो पहला ऑप्शन है वो ही इसका सही उत्तर है। वैसे पक्षी चिकित्सा अगर पूछ लिया जाए, यहाँ चिकित्सा शब्द शब्द आ जाए अगर, तो उसके लिए कौन सा जो अभया वो क्या कहते हैं उसको चिड़ियाघर काम करना है, तो उसमें फिर जयपुर आएगा, ये ध्यान रखना। केवलादेव घना राष्ट्रीय पक्षी अभयारण्य किस ज़िले में स्थित है? तो निश्चित रूप से आपने ये सही किया होगा, भरतपुर का बहुत ही फ़ेमस अभयारण्य है, पक्षियों के लिए फ़ेमस है। राजस्थान में किस स्थान पर खड़ खरमोर पक्षी के संरक्षण हेतु कृत्रिम प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया? तो खड़मोर आप जानते हैं कि ये अजमेर का शुभंकर पक्षी क्या कहते हैं वन्य जीव है। तो यहाँ पर उदयपुर का ऑप्शन ही एक ही है, तो सथाना अजमेर इसका सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदयपुर जंतुआलय की स्थापना कब की गई थी? 78 गुलाब बाग उदयपुर, तो 78 कहाँ है? 78 कहाँ की गई थी? गुलाब बाग, मतलब जो पहले कोई जगह होगी जहाँ स्थापना की जाएगी तो वो है गुलाब बाग, ये ऐसे याद रखना आपको। आपको बहुत सी बार ऐसे भी पूछ लेते हैं गुलाब बाग कहाँ है, तो उदयपुर में है। और अभी अपने पास प्रश्न, कुछ प्रश्न और बचे हुए हैं, 56 पे आए हैं, 60 टोटल क्वेश्चन है, तो इसका मतलब तीन चार क्वेश्चन और देखने हैं अपने। राजस्थान में 1 नवंबर 1955 को सर्वप्रथम चार वन्य क्षेत्रों को अभयारण्य घोषित किया गया था, इनमें से कौन सा शामिल नहीं था? तो 1955 में कौन से बने थे और उसके बाद कौन से बने थे, ये पूछा गया है। तो यहाँ तो अपन जानते हैं कि सरिस्का बन गया था 55 में, जयसमंद बन गया था, दर्रा बन गया। कुंभलगढ़ की स्थापना 1971 में हुई थी, इसका मतलब जो चौथा ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान की किस बाघ परियोजना में सबसे पहले एसटीपीएफ यानी कि स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स का गठन किया गया था? तो इसमें तो कहीं जवाब को इधर उधर करने की आवश्यकता है नहीं, आराम से आप जवाब दे लेंगे कि ये रणथंभौर से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है और तीसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर है।
आगे है प्रथम बाघ परियोजना। तो प्रथम बाघ परियोजना भी वही है, यानी कि वापस से रिपीट क्वेश्चन है और इसका भी जो उत्तर है वो है तीसरा ऑप्शन। लास्ट क्वेश्चन है अपने इस पेपर का, राजस्थान में पेंथर के संरक्षण के लिए प्रोजेक्ट लेपर्ड कहाँ चलाया जा रहा है? जो कि देश का पहला लेपर्ड प्रोजेक्ट है, झालाना डूंगरी, जहाँ शांतिवन भी है वहाँ पर, यानी कि दूसरा ऑप्शन इसका सही है, झालाना जयपुर। तो साठ प्रश्न थे अपने इस टॉपिक में और सभी साठ प्रश्न है जो कंप्लीट हो गए हैं। यहाँ तक अगर आप पेपर को पूरा देख रहे हैं, समझ रहे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और अभी आज थोड़ा ऐसे करते हैं, ये जो मतलब कि वीडियो है अपना, इसको भी आपको स्टेटस पे लगाना चाहिए ताकि जो भी आपके संपर्क वाले स्टूडेंट हैं वो भी जब इस क्लास को देखेंगे, मतलब देखेंगे पूरा नहीं, एक मिनट के लिए देखेंगे, लेकिन उनके मन में ये आना चाहिए कि आप हैं जो बढ़िया तैयारी कर रहे हैं। एक टॉपिक है, आप साठ साठ क्वेश्चन पूरे, केवल एक छोटे से टॉपिक है आप साठ प्रश्न हल कर रहे हैं, इस लेवल की तैयारी है तो थोड़ा जागरूकता आएगी, ठीक रहेगा, उनको लगेगा, या फिर जो भी हैं कुल मिला के फायदे की बात है वो अपने लिए। तो बाकी धन्यवाद।